नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो का हमारा टॉपिक है कि नीट का एग्जाम कौन-कौन दे सकता है। गाइस, नीट का एग्जाम देने के लिए आपके पास बायोलॉजी सब्जेक्ट होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपके पास बायोलॉजी नहीं है, मैथ का कॉम्बिनेशन है, तो आप नीट नहीं दे सकते, ठीक है। तो पहली चीज़ ये है कि नीट देने के लिए एटलीस्ट आपको टेन प्लस टू पास होना चाहिए। अगर आप इंटरमीडिएट पास है या इंटरमीडिएट के फाइनल ईयर में है तो आप नीट की प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं, नीट का फॉर्म भर सकते हैं। बट नीट में अप्लाई करने के लिए एटलीस्ट आपके इंटरमीडिएट में पीसीबी कॉम्बिनेशन होना चाहिए, यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का कॉम्बिनेशन है तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। वो लोग भी अप्लाई कर पाएंगे जिसके इंटरमीडिएट में पीसीबीएम कॉम्बिनेशन है। पीसीबीएम कॉम्बिनेशन का मतलब physics, chemistry, biology and mathematics. अगर ये चारों सब्जेक्ट आपके इंटरमीडिएट में हैं तो भी आप नीट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इनको सबसे बड़ा फायदा ये मिलता है कि ये नीट के साथ साथ जेईई में भी अप्लाई कर सकते हैं, यानी ये इंजीनियर और डॉक्टर दोनों बनने की काबिलियत रखते हैं। एक कंफ्यूजन लोगों का और होता है कि बीएससी करने के बाद क्या NEET EXAM दिया जा सकता है? तो बिल्कुल, अगर आपने बीएससी किया हुआ है तो भी आप NEET EXAM दे सकते हैं। NEET EXAM में जो एज है वो मैटर करती है। मैक्सिमम 25 इयर्स तक NEET EXAM दिया जा सकता है। तो अगर आप बीएससी कर चुके हैं और अगर आपकी एज 25 अभी नहीं हुई है तो आप NEET EXAM दे सकते हैं कभी भी। लेकिन जैसे ही आपकी एज 25 प्लस हो जाती है उसके बाद आप NEET EXAM नहीं दे सकते हैं। तो ये एक बेसिक चीज़ें हो गई NEET EXAM के बारे में। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक और शेयर जरूर करिएगा। जय हिंद।